सो, हमने लास्ट क्लास में बच्चों ये सेंसस और सैम्पलिंग स्टार्ट किया था। In census we did the basic features merits कर चुके थे शायद इजंट इट और आज हमें क्या स्टार्ट करना था बच्चों? डीमेरिट्स करेक्ट तो सबसे बड़ा डीमेरिट सेंसस मेथड का क्या होता है? एज एवरीबडी नोज़ सेंसस में आप एक एक पैरामीटर को मॉनिटर करेंगे, आप एक एक पर्सन से डेटा कलेक्ट करेंगे। So children will it be an easy approach और a difficult approach difficult simple as that क्या ये काम सस्ते में हो जाएगा? नॉट एट ऑल बहुत ढेर सारे पैसे लगेंगे। तो it sounds to be very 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 expensive जब आपको एक एक जगह जाके सर्वे करना है एक एक पर्सन से डेटा कलेक्ट करना है तो you need more time also and more number of people also तो ये जो पॉपुलेशन का सर्वे होता है, ये कौन करते हैं आपको पता होना चाहिए। जितने भी बच्चों गवर्नमेंट स्कूल के टीचर्स होते हैं गवर्नमेंट ऐसे ही इन टीचर्स को परेशान करती है, वैसे ही परेशान रहते हैं और परेशान करती है। तो मेनी ए टाइम्स काफ़ी जगह पे तो डेटा ठीक ठाक कलेक्ट कर लेते हैं बट काफ़ी इंटीरियर्स वगैरह में जाना पसंद नहीं करते। बट अगर गवर्नमेंट ने आधार कार्ड कलेक्ट करना कंपलसरी कर दिया तो इनको एक एक आदमी से मिलना पड़ेगा। बट ये काम सेंसस में नहीं हम करेंगे, क्योंकि आधार का डेटा सबके साथ शेयर हो जाएगा, फिर सेफ्टी एंड सिक्योरिटी पे प्रश्न चिन्ह लग जाएगा। इसलिए कभी भी जब ये सेंसस वाले आपके यहाँ आए और आपसे आधार नंबर मांगे तो जरा सोच समझ के देखिएगा कि इनके क्वेश्चन में आधार की रिक्वायरमेंट है भी या नहीं भी है। और कुछ तो नए फ्रॉड भी चालू हो जाएँगे आजकल। अभी होने वाला है सेंसस बहुत जल्दी स्टार्ट हो चुका है प्रोसीजर। ये कहेंगे थंब इंप्रेशन दीजिए ताकि आपका डेटा हम तुरंत रजिस्टर कर ले। किसी को मत दीजिएगा, आपने थंब इंप्रेशन दिया, बाद में आप खुद अंगूठा छाप हो जाएँगे या आपके अकाउंट से पैसा लेके भाग जाएँगे। एंड इन एप्लीकेबिलिटी कहाँ पे? जहाँ पे आपकी पॉपुलेशन पॉपुलेशन का मतलब होता है children area of study that is number of persons बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा तो इसलिए सेंसस पॉसिबल नहीं है। बट पॉपुलेशन के लिए बच्चों, हमारी कंट्री में क्या, हर कंट्री में सेंसस मेथड ही चलता है। But for other places you are a businessman I am a businessman मैं राइस मिल चला रहा हूँ और आप होलसेलर हैं। आपने ten lakh quintals rice purchase करना है। पॉसिबल है एक एक दाना चेक करना? एब्सोल्युटली नॉट रैंडमली आपने टेन लाख क्विंटल्स के लिए so called ten jute bags में भरा हुआ सौ किलो एक बैग में राइस होता है चिल्ड्रन तो टेन जूट बैग्स में कितना राइस हो गया? थाउज़ेंड केजी बैग्स खुलवा लिए और हर बैग में से सौ सौ ग्राम राइस रैंडमली चेक कर लिया। आपको क्वालिटी बेस्ट नज़र आ रही है तो आप डील करेंगे बेस्ट पेमेंट की। आपको क्वालिटी इंफीरियर नज़र आ रही है तो आप डील करेंगे इंफीरियर पेमेंट की। आपको क्वालिटी वर्स्ट नज़र आ रही है तो आप डील ही कैंसिल कर देंगे। गॉट इट तो इन सब जगहों पे सेंसस फॉलो हो ही नहीं सकता। इज़ दैट क्लियर तो यहाँ पे क्या चलता है? सैंपलिंग चलता है। ओके खोपड़े में बात गई? पक्का? चलिए। तो next method is called as what children sampling तो I request everybody कि पहले आप डीमेरिट्स के हेडिंग्स कॉपी कर लें। गॉट इट क्लियर और उसके बाद आप सैम्पलिंग मेथड सेंटर में हेडिंग लिखेंगे। तो why it is expensive because the population size is very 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 large why it needs more time and man power because जो इसका कलेक्शन एनालिसिस और इंटरप्रिटेशन है, वो लिमिटेड एरिया में परफॉर्म नहीं हो रहा, बहुत बड़े एरिया में परफॉर्म हो रहा है। किसी जमाने में बच्चों घर में शादियाँ होती थी तो एक एक रिश्तेदार के यहाँ घर के बड़े बूढ़े खुद कार्ड देने जाते थे। भाई कहीं दादाजी दादी जी चले गए, कहीं चाचा जी चाची जी चले गए, कहीं बड़े पापा बड़ी मम्मी चले गए, कहीं पापा मम्मी चले गए, भैया की शादी है तो। आज लोगों की लाइफ बहुत बिज़ी हो गई है, फैमिली साइज़ have contracted, छोटे परिवार हो गए, तो क्या सबके यहाँ हाथ से कार्ड देना पॉसिबल है? नो no. तो अब क्या चलता है बच्चों, कार्ड कैसे दिया जाता है? जो बहुत ही सुपर क्लोज रिश्तेदार होते हैं, जिनसे ग्यारह हज़ार और इक्कीस हज़ार के लिफाफे की उम्मीद है, उनके यहाँ तो मिठाई के डिब्बे के साथ, बादाम के साथ खुद कार्ड देने जाते हैं। बट बाकी जगह क्या होता है, एक वो एक डेढ़ मिनट का वीडियो भेज देते हैं, और जिनको बुलाने का मन ही नहीं है उनको कार्ड की जेपीजी फ़ाइल भेजी जाती है, और जिनको थोड़ा सा मन है थोड़ा सा नहीं है उनको पीडीएफ भेजा जाता है। गॉट इट और वीडियो तो समझ लीजिए स्टेटस पे अपलोड कर लिया, भंडारे टाइप है, सब देख लो, जो देख ले वो आ जाए। नहीं समझे? समझ गए सर अब किसके यहाँ जाना और किसके यहाँ नहीं जाना। तो पुराने जमाने में सेंसस मेथड चलता था कार्ड डिस्ट्रीब्यूशन पे, एक एक के घर जाते थे, रिक्वेस्ट करते थे आइएगा जरूर। गॉट इट क्लियर आजकल क्या चलता है? सैम्पलिंग मेथड चलता है। जो बहुत ही क्लोज रिलेटिव्स हैं उनके यहाँ कार्ड जाएगा, जो थोड़े से नियर क्लोज टाइप है उनके यहाँ कार्ड पोस्ट हो जाएगा, मतलब जाएगा सबके यहाँ बाय पोस्ट जाएगा, बाय हैंड नहीं जाएगा। शहर में भी दिल्ली मुंबई में तो बाय पोस्ट ही भेजते हैं, because वहाँ डिस्टेंसेस बहुत ज्यादा है। पता लगा मौसा जी का घर मामा जी घर से पैंतीस किलोमीटर दूर है, एक नोएडा में रह रहा है, एक सरोजनी में रह रहा है, तो कोरियर सर्विस से चला जाएगा। अब दिल्ली में रह रहा है कोई, गाजियाबाद में रह रहा है कोई, फरीदाबाद में रह रहा है, डिस्टेंसेस आर फॉर ऑफ़, तो जेपीजी फ़ाइल फ़ोटो खींच के, टेढ़ी मेढ़ी फ़ोटो, कौन सी फ़ोटो? टेढ़ी मेढ़ी, मतलब इनको बुलाना नहीं है, दलिदर कैटेगरी के लोग हैं, बुलाना चाहते हैं ठीक है, नहीं आए तो अच्छा है, बट बुलाना चाहते हैं तो इनको पीडीएफ बढ़िया ठीक से बना हुआ भेज देंगे। और उसके बाद वीडियो स्टेटस पे लगा दिया शादी के दो दिन पहले। अब ऑस्ट्रेलिया वाले मौसा जी बेचारे दो दिन में टिकट ही नहीं मिलेगी उनको, इसलिए वो आ ही नहीं पाएँगे। तो जिनको ना बुलाना हो उनको कार्ड पोस्ट मत करिए, खुद से भी मत दीजिए, वीडियो भेज दीजिए और फोन भी मत करिए कि शादी है आना है। गॉट इट तो कौन सा मेथड चलता है आजकल? सैम्पलिंग चलता है। तो सेंसस और सैम्पलिंग समझ में आ गई सबको? चलिए, तो सेंसस में तो बहुत कम पढ़ाई आपने की, बट सैम्पलिंग जो है ना बच्चों बहुत वास्ट है। और दुनिया की सबसे पहली सैम्पलर कौन थी बच्चों?
शबरी, जिसने राम जी के लिए एक एक बेर टेस्ट किया था। तो सर सैंपलिंग कहां हुआ? सेंसस हो गया, पूरा बेर खाया नहीं था, सिर्फ टेस्ट करके छोड़ दिया। गॉट इट क्लियर? चलिए, so when only some representative items out of a population are selected and data is collected, इस मेथड को क्या बोलते हैं? सैंपलिंग। तो बच्चों सैंपलिंग चलता कहां पे है? जहां पे आपकी जो पॉपुलेशन है ना, ये होमोजीनियस है, कैरेक्टरिस्टिक्स मोर और लेस कॉमन है। स्कूल में आपके क्लास में टीथ का सो कॉल्ड चेकअप होना है। Let us से कि एक क्लास इलेवेंथ में 500 बच्चे एक स्कूल में पढ़ते हैं, तो कोलगेट वालों ने जो डेंटिस्ट लेके आए 50 बच्चों का टीथ का सर्वे कर लिया और मानेंगे कि बाकी 500, 450 जो बचे इनका भी डेटा यही होगा। सब वही गंद मंद खाते हैं, मोमोज और चाउमीन और पता नहीं क्या क्या, तो it is assumed it is all same. Logic understood well? But जहां पे पॉपुलेशन की कैरेक्टरिस्टिक्स एकदम ही हेट्रोजीनियस हो, एकदम ही अलग हो, वहां पे क्या सैंपलिंग चल पाएगा बच्चों? वहां पे सैंपलिंग नहीं चल पाएगा। तो सैंपलिंग वहां पे चलेगा जहां पे आपका जो कलेक्ट करने का एरिया ऑफ ऑपरेशन है, जहां से आप डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, जिन लोगों को आप स्टडी में ले रहे हैं, उन सब की कैरेक्टरिस्टिक काफी ज्यादा मिलती जुलती है। अंडरस्टूड एवरीबॉडी? पक्का? So please update in your copy children.
Yes sir.
ये नोट्स खुद से बनाने में बहुत बड़ा एडवांटेज मिलता है चिल्ड्रन कि आपको याद रहता है, जब आप एग्जाम में लिखते हैं ना तो आपकी कॉपी आपके सामने आ जाती है, भाई यहाँ यहाँ पे हाईलाइटर यूज किया था, यहाँ पे ये काम किया था, यहाँ पे ये काम किया था। तो हेडिंग लिखनी है आपको, अंदर का कंटेंट तो आप खुद से भी लिख सकते हैं, कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, प्रोवाइडेड आपकी भाषा अच्छी हो। उल्टा पुल्टा बकवास ना लिख के चले आए। Expensive, as every person who is involved in the data collection will be given a tablet and a smartphone, so it is expensive. अरे ये पागल पर नहीं लिख के ना, जीरो मिलेगा एग्जाम में। What it meaningful लिखना है, मीनिंगफुल। चलिए तो सैंपलिंग स्टार्ट करते हैं बच्चों। सैंपलिंग के कुछ फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक्स आपके सामने आ रहे हैं, एक एक करके लिख दीजिए। Sample is a part, got it clear? सबसे पहला टास्क होता है कि आपका सैंपल रिप्रेजेंटेटिव हो। मतलब सर, मतलब यह है कि अगर आपको चावल खरीदना है तो आप चावल की एटलीस्ट इतनी क्वांटिटी लें कि वो सैंपल को रिप्रेजेंट करे। अगर मान लीजिए 50 किलो की बोरी चावल की आपके सामने है, एक एक दाना तो आप देख नहीं सकते, बट कम से कम 100 ग्राम 200 ग्राम तो हाथ में लेके देख लो। अगर 5 दाने गिनती के लेंगे तो क्या जरूरी आपको अच्छे मिले? No. Same is the case जब आपका ब्लड टेस्ट होता है बच्चों, बेस्ट एग्जाम्पल है, बेस्ट एग्जाम्पल बच्चों सैंपलिंग का ब्लड टेस्ट। मान लीजिए आपने फुल बॉडी चेकअप कराना है अपने दादाजी का और आपने पैथकाइंड वालों को बुला लिया, 2499 का पैकेज है, कितने का?
ट्वेंटी फोर नाइनटी नाइन का पैकेज है। और आपने उस पर्टिकुलर पैथोलॉजी वाले सैंपल कलेक्टिंग एजेंट से बोला, दादाजी के बॉडी में एक एक कतरे का सैंपल लेके चेक करो। अरे एक एक कतरे का सैंपल क्या होता है? पूरा ब्लड निकाल के चेक करो, पूरा ब्लड ठीक है कि नहीं। कहेगा, भाई साहब, पूरा ब्लड निकालेंगे, तेरह दिन बाद पार्टी हो जाएगी घर में। तो क्या पूरा ब्लड निकाल लेगा? No twenty M L ten M L syringe होती है ना, पता लगा सिरिंज खोल खोल के जग भरे पड़ा है पूरा। अरे बाद में टोमेटो केचप की तरह खाना थोड़ा तो क्लॉट कर जाएगा पूरा ब्लड। तो what he will do, वो इंजेक्शन से थोड़ा सा blood twenty M L ten M L जो सिरिंज में आएगा वो निकाल लेगा और ट्यूब्स होती है उनके पास, उसके अंदर भर लेगा। मान लीजिए भाई किडनी का टेस्ट है, लीवर टेस्ट है, हार्ट टेस्ट है, तो तीन चार ट्यूब्स उसने भर लिया और लैब में भेज दिया और कलेक्ट होके आ गया। तो सैम्पलिंग यूज करेगा, सेंसस यूज करेगा। और अगर आप कहने इनका सेंसस करो जरा, पूरा खून निकाल लेगा बॉडी से। बट जिन लोगों का डायलिसिस होता है चिल्ड्रन, ब्लड प्यूरिफायर जिनका होता है, तो पूरा ब्लड निकलता है, साफ होता है और फिर से जाता है। तो सर वो झाड़ू वाड़ू लगा लें, ब्लड साफ हो जाएगा, वैसे नहीं होगा। जिन लोगों को ब्लड की प्रॉब्लम होती है, ब्लड वो थैलीसीमिया जैसी बीमारी होती है, जो ब्लड बनता ही नहीं बॉडी में बेसिकली, तो वो ब्लड निकलता है और दूसरा ब्लड फिर से चढ़ाया जाए। सर पहले पूरा निकाल लेते हैं, फिर पेशेंट तुम रेस्ट करो, वो रेस्ट इन पीस हो जाएगा। एक तरफ से ब्लड निकलता है और दूसरी तरफ से ब्लड जाता है। सर वो मिक्स नहीं होते अंदर जाके, साइंटिफिक प्रोसेस है, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो जब आप किसी पैथोलॉजी वाले को बोले भाई तू मेरे दादाजी का ब्लड टेस्ट कर ले और चौबीस सौ निन्यानवे रुपए में दे दूँगा और आके ब्लड सैंपल सवेरे आठ बजे ले जाना, तो बच्चों वो अगर पाँच एम एल ब्लड सैंपल लेके जाएगा, ठेंगा कुछ टेस्ट कर पाएगा, क्योंकि पाँच एम एल में उसको सफिशिएंट ब्लड नहीं मिल पाएगा। तो उसकी कंपनी ने बोला कि कम से कम तुम ट्वेंटी एम एल कलेक्ट करना और टेन टेन एम एल दो ट्यूब्स में भर लेना। तो this is the representative sample. तो रिप्रेजेंटेटिव सैंपल को अगर मैं सिंपल अंग्रेजी में बोलूं चिल्ड्रन, तो क्या बनेगा वो? एडिक्वेट। आप बाजार से फल खरीदते होंगे, सब्जी खरीदते होंगे, यस और नो? यस और नो? गोभी मम्मी ने बोली एक फूल गोभी लेके चले आओ, तो इसमें सैंपल पूरा हो जाएगा, एक फूल भी आप ध्यान से देखेंगे। बट मम्मी ने कहा कि पाँच किलो टोमेटो ले आओ, हमको प्यूरी बनानी है, तो पाँच किलो में एक एक टमाटर देखने का टाइम आपके पास नहीं है। आपने दो चार पीस देख लिए, सब्जी वाले भरोसा कर लिया और आपने बोला तोल दो, इतना पैक कर दो, तो रिप्रेजेंटेटिव सैंपल पाँच पीस का बना। नहीं समझे बात को? मैकडोनल्ड्स जब फ्रेंच फ्राइज के लिए पोटेटोज का वो फ्राइज खरीदता है चल रहे, क्या आलू काटते हैं वो लोग? नो, मैकिन का पैक आता है बना बनाया, तो उनका भी क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट क्या करता है? सेंसस करता है आलू खरीदते समय? नो, they do sampling. कभी कभी आपने अगर मैकडोनल्ड का फ्रेंच फ्राइज खाया हो, चोर टाइप के होते हैं, बड़ा महँगा देते हैं, मत खरीदा करिए, बट मान लीजिए आपने कभी बचपन में लिया हो, तो कभी कभी देखते हैं ना कोई आलू सड़ा गला निकल जाता है, क्या सभी वैसे होते हैं? नो, कभी कभार दो चार दस बार ऑर्डर प्लेस किया तो एक बार सड़ा आलू निकल आया, तो they have done sampling. अगर सेंसस किया होता तो एक भी आलू खराब नहीं होता। उस केस में जो फ्रेंच फ्राइज एक सौ दस रुपए का मिलता है, वो ग्यारह सौ रुपए का मिलेगा आपको, क्योंकि उनकी कॉस्ट ज़्यादा हो जाएगी। समझ में आई बात कि नहीं आई? पक्का? जो स्विट्जरलैंड से सेब आता है इंडिया में, मुंबई और दिल्ली में बिकता है चिल्ड्रन, उसका प्राइस होता है पंद्रह सौ रुपए, दो हज़ार रुपए किलो। एक एक सेब चेक किया जाता है, डॉट भी काला नहीं होना चाहिए। बट जो हिमाचल प्रदेश से, जम्मू एंड कश्मीर से सेब आता है, वो क्यों ढाई सौ रुपए किलो बिकता है? क्योंकि सौ किलो सेब में दस किलो तो सड़ा हुआ ही होगा। आप अगर अपने घर में पाँच किलो सेब खरीद के लाए तो दो तीन पीस तो डिफेक्टिव आएँगे ही आएँगे। तो क्यों सस्ता है? सैंपलिंग से खरीदा गया है। अगर सेंसस से खरीदा जाता तो बहुत महँगा होता। समझे कि नहीं समझे? प्रधानमंत्री जी के लिए डिनर पार्टी आपके पापा ने ऑर्गेनाइज की, सेंसस चलेगा, सैंपलिंग चलेगा? एक एक डिश खा के देखी जाएगी, पूरी पूरी खा के देखी जाएगी। सैंपलिंग चलेगा, बट सैंपल का साइज़ बहुत लार्ज होगा। ठीक, ये नहीं कि डॉक्टर ने दाल ऊपर से एक चम्मच खा ली, नो नो नो, पूरी दाल स्टिर करेंगे, एक कटोरी दाल चावल खाएँगे कि कहीं जहर तो नहीं मिला दिया आपने उसके अंदर। Okay, so good sample is generally smaller than the population and is capable of providing reasonably accurate information about the population at much lower cost and time. Population का मतलब समझ गए ना? पॉपुलेशन का मतलब समझ गए ना बच्चों क्या होता है? एरिया ऑफ़ स्टडी। खोपड़े में बात गई, खोपड़े में बात गई तो अपडेट कर लीजिए झटपट चल रहा। सो, यहाँ पे एक एग्जाम्पल है। An investigator is interested in conducting an inquiry into monthly expenditure in a school जहाँ पे 5000 स्टूडेंट्स पढ़ते हैं। तो अब यहाँ पे हमने 500 स्टूडेंट्स के बेसिस पे रिसर्च करनी है, डेटा कलेक्ट करना है। तो 500 स्टूडेंट्स की जो हम स्टडी करेंगे, this will be called as what? Sample. और ये 5000 जो होंगे बच्चों, this is known as population as well as you can call it as universe also. अब यूनिवर्स का मतलब वो ब्रह्मांड ज्योग्राफी मत समझ लीजिए, वो दूसरा यूनिवर्स है। यहाँ पे टोटल जो आपकी अवेलेबिलिटी है वो पॉपुलेशन या यूनिवर्स, बट आपने जितनों को सेलेक्ट किया वो सैंपल है। Is that clear? Is that clear? तो इस एग्जाम्पल को कॉपी करके ये दो चीजें जरूर मार्क कर लेना कि पॉपुलेशन या यूनिवर्स किसको बोलेंगे और सैंपल किसको बोलेंगे, क्योंकि एमसीक्यू में क्वेश्चन आएगा। From the total 5000 students, the investigator wish to study only the data of 500 students, full stop. Sample would be 500 students, 5000 students, 4500 students or none of these. तो आपका आंसर होगा 500 students. Okay, update fast.
तो what are the factors affecting sample size? तो देयर आर सर्टन रीजंस जो आपके सैंपल साइज को इफेक्ट करेंगे, और ये क्या-क्या होते हैं, बड़ी सिंपल सी बात है। सबसे पहला children, size of population. Population आपकी अगर वेरीड है, हेट्रोजीनियस है, तो आपका सैंपल कभी भी ठीक नहीं होगा। पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है तो आपको सैंपल बड़ा लेना पड़ेगा, पॉपुलेशन कम है तो सैंपल छोटा लेना पड़ेगा। लाइक कोविड के केस में चिल्ड्रन, वेरिएंट्स बहुत ढेर सारे थे, तो हर घर पे जाके मेडिकल टीम ने सैंपल कलेक्ट किया, या मोहल्ले में टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट को, ten twenty percent, but starting में हर जगह उन्होंने कलेक्ट किया। बाद में जब उन्हें पता लगा कि लगभग सैंपल सेम ही मिल रहा है, मोहल्ले में अगर पांच सौ घर हैं तो भाई चार सौ अस्सी घरों से तो एग्जैक्टली सेम सैंपल आया है, तो अगर पांच सौ में से पांच घर का भी सैंपल ले लेंगे ना तो पता लग जाएगा कौन से स्ट्रेन का कोविड है ये, और उसके अकॉर्डिंगली दवाई बन जाएगी। नहीं समझ में आई बात? समझ में आई बात? तो एशियन पेंट्स वालों ने पेंट बनाया। इंडिया में अगर हर मोहल्ले का क्लाइमेटिक कंडीशन अलग अलग हो चिल्ड्रन, जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, तो वो लोग अलग अलग टाइप का पेंट बनाएंगे। बट उनको पता है कि भाई नॉर्थ इंडिया में दस महीने तो गर्मी रहती है, वेराज चेरापूंजी और असम साइड में तो आठ महीने बरसाती चलती रहती है। तो चेरापूंजी में जो वो पेंट भेजेंगे उसकी वैरायटी डिफरेंट होगी, नॉर्थ में जो पेंट बेचेंगे उसकी वैरायटी डिफरेंट होगी, कोस्टल एरिया में जहां ह्यूमिड वेदर है वहां पे पेंट की वैरायटी डिफरेंट होगी अकॉर्डिंगली। बट जिस देश में एक ही तरह का क्लाइमेटिक कंडीशन रहता है, जैसे आप रशिया मान लें, पूरा देश ही लगभग ठंडा रहता है, अमेरिका पूरे देश में ही सेम क्लाइमेट रहता है, क्यों? क्योंकि देश बहुत छोटा है, वो लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड होता है ना। बट इंडिया में क्या है भाई, जो अपर नॉर्थ है बड़ा कूल रहता है। महाराष्ट्र में कभी आपने देखा है कि स्वेटर बिकते हैं? महाराष्ट्र में स्वेटर की दुकान ही नहीं होती है। क्यों नहीं होती? कोस्टल एरिया है, बारह महीने लगभग सेम टेम्परेचर चलता है। और किसी ओरिजिनल महाराष्ट्रियन को, जो महाराष्ट्र में ही पैदा हुआ पला बड़ा बच्चों, उसको आप यूपी ले आइए जनवरी में ना ताबूत में बॉडी वापस लौटे तो बताइएगा, यहाँ बहुत ठंडा होता है उनके हिसाब से। तो जो लोग साउथ इंडिया में रहते हैं, ये we belt में चल रहे हैं, तो इनके लिए सर्दी जैसी कोई चीज है ही नहीं। तो यहाँ पे अगर आप डेटा कलेक्ट करने चले जाएं, क्वेश्चन में लिखा हो how do you feel about winter season, पगला गया क्या पूछ रहा है, विंटर सीजन तो होता ही नहीं है। तो इनकी ज्योग्राफी की किताब में विंटर सीजन गायब हो जाना चाहिए, क्योंकि विंटर सीजन है ही नहीं। और वो जो लद्दाख में रहते हैं उनकी किताब में होना ही एक सीजन चाहिए बस। What is that? Winter season. और यूपी एमपी बिहार वालों के लिए ट्रॉपिकल क्लाइमेट है, तो भाई इनको हर तरह का सीजन मिल जाता है। चेरापूंजी में सिर्फ रेनी सीजन ही होना चाहिए। नहीं समझे? समझ में आ गया? तो लॉजिक ये है बच्चों। तो मान लीजिए कि भाई एक करोड़ लोग कहीं पे हैं और कहीं पे एक लाख लोग हैं, आपने चुना दस परसेंट सैंपल, तो एक करोड़ में कितने लोगों को लेंगे आप? टेन लाख। और वन लाख में कितने लोगों को लेंगे? टेन थाउजेंड को। Is that clear? तो अगर पॉपुलेशन बढ़ी है तो सैंपल साइज भी बड़ा होगा। लॉजिक अंडरस्टूड और not understood? Confirm? Next, डिग्री ऑफ एक्यूरेसी, कितना सटीक एनालिसिस आप करना चाहते हैं बच्चों। अगर सैंपल का साइज छोटा होगा तो डिग्री ऑफ एक्यूरेसी ज्यादा नहीं आएगी। लाइक ब्लड कलेक्शन के लिए मिनिमम 20 से 25 एमएल ब्लड चाहिए चाहिए किसी इंसान का। बट अगर ब्लड कलेक्ट करने वाला कुल 4 एमएल ब्लड लेके गया है, क्या वो ब्लड रिपोर्ट दे पाएगा? वो सिर्फ आपको ब्लड ग्रुप बता देगा, हीमोग्लोबिन वगैरह बता देगा, बहुत ज्यादा लीवर किडनी के टेस्ट नहीं कर पाएगा क्योंकि उसके पास क्वांटिटी उतनी ज्यादा नहीं है। तो अगर एक्यूरेसी ज्यादा चाहिए तो सैंपल थोड़ा सा क्या करना पड़ेगा, बड़ा करना पड़ेगा। आइसक्रीम खाइए बच्चों, चोको चिप आइसक्रीम खाई आपने, आपसे पूछा गया टेस्ट कैसा था, बकवास एकदम। बट आपकी मम्मी से पूछा गया टेस्ट कैसा था, अरे डिलीशियस, क्योंकि मम्मी ने 2 चम्मच चोको चिप आइसक्रीम खाई तो चॉकलेट फ्लेवर भी आया और वो गोल गोल बूंदी टाइप चॉकलेट चिप्स होते हैं वो भी ऐसा। हम सोच रहे थे चॉकलेट या चिप्स मिलेगा आलू का, रह गई भाई अनपढ़ के अनपढ़ लोग हमारे। तो चोको चिप में गोल गोल बूंदी टाइप चॉकलेट होती है ना, चॉकलेट ग्रैन्यूल्स भी बोल सकते हैं आप उनको। तो मम्मी ने जब 2 चम्मच आइसक्रीम खाई तो she got complete content to taste. आपने तो बस जीप से थोड़ा सा उसको सॉफ्टी में था चाट लिया, काम खत्म, तो आपको पूरा टेस्ट नहीं मिल पाया। तो mummy would be the better person to give the observation of the ice cream, not you, क्योंकि आपने पूरी आइसक्रीम खाई नहीं। मूवी का ट्रेलर देख के रिव्यू दे दिया, पूरी मूवी देखेंगे कौन बनेगा सौरभ सर, तब जाके रिव्यू आएगा। समझ में आई बात की नहीं? तो अगर एक्यूरेसी ज्यादा चाहिए तो सैंपल साइज क्या करना पड़ेगा बच्चों, लार्ज करना पड़ेगा। आईक्यू टेस्ट करना है, क्लास के 4 आवारा लड़कों को पकड़ लिया जिनका पढ़ाई लिखाई से कोई लेना देना नहीं है, अटेंडेंस उनकी माइनस में जा रही है। अब सर माइनस में कैसे जाएगी, बच्चा तो स्कूल आन रहा था, टीचर घर जा जाके कंप्लेन कर रहे हैं, तो अटेंडेंस माइनस में चली गई। बच्चा स्कूल आएगा तो प्लस, नहीं आएगा तो जीरो, टीचर घर पहुँच गया तो अटेंडेंस माइनस में चली गई। इन बच्चों से आप आईक्यू टेस्ट कर रहे हैं बच्चों, तो गलत सैंपल आपने ले लिया है। तो किसी स्कूल में 500 बच्चे हैं क्लास इलेवेंथ में, तो भाई 50 को ले लीजिए। बट किसी स्कूल में अगर 5000 बच्चे पढ़ते हैं, क्या 50 को लेना सही रहेगा? नो, तो आपको सैंपल साइज बढ़ाना पड़ेगा। अंडरस्टूड this? एक आपने बाल तोड़ के लैब में दे दिया, टेस्ट करके बताओ हमारे हेयर का नेचर क्या है, सिल्की है, वुलन बाल है, got it clear, cotton candy की तरह है, या सो कॉल्ड केराटिन सही है कि गड़बड़ है। टेस्ट नहीं हो पाएगा। जब थोड़ी सी क्वांटिटी काट के देंगे टेस्ट, तब हो पाएगा। लॉजिक अंडरस्टूड? तो एक्यूरेसी ज्यादा चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, सैंपल साइज बढ़ाना पड़ेगा। होमोजेनिटी और हेट्रोजेनिटी, अगर आपका पॉपुलेशन हेट्रोजीनियस है चिल्ड्रन, तो सैंपल बहुत बड़ा चाहिए। होमोजीनियस है तो छोटे सैंपल में काम हो जाएगा। If I से दो मोहल्लों में दस हज़ार दस हज़ार लोग रहते हैं, colony A and colony B. Colony B में हेट्रोजीनियस है और कॉलोनी ए में होमोजीनियस है। तो यहाँ पे अगर बच्चों आप दस लोगों को भी सिलेक्ट कर लेंगे ना तो आपकी स्टडी सही आंसर दे देगी। बट यहाँ पे आपको एज मैक्सिमम एज पॉसिबल लोगों का डेटा कलेक्ट करना पड़ेगा। तो हेट्रोजीनियस में sample size should be super large, एक तरह से सेंसस ही हो गया मान लीजिए। बट होमोजीनियस में कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, आप सो कॉल्ड स्मॉल सैंपल से काम चला सकते हैं। तो अगर होमोजीनियस है small sample would work, heterogeneous है तो आपको बहुत लार्ज सैंपल चाहिए। नहीं समझ में आया? गए पार्टी में, फूड टेस्टियर का जॉब है आपका, एक चम्मच अरहर की दाल आपने खा ली, सिर्फ पानी पानी आया, दाल के ग्रैन्यूल्स तो आए ही नहीं, क्या आप टेस्ट बता पाएँगे? बट एक कटोरी भर के अगर दाल आपने खाई तो आप टेस्ट बता पाएँगे। Is that clear और नॉट? पक्का? Nature of study, I repeat, तो नेचर ऑफ स्टडी का मतलब क्या होता है? अगर आप बहुत इंटेंसिव स्टडी करना चाहते हैं, कंटिन्यूअस स्टडी करना चाहते हैं, कुछ आज कुछ कल कुछ परसों, छोटे छोटे सैंपल हर दिन एनालाइज करिए। बट अगर आपकी स्टडी रिपीट नहीं होनी है बच्चों, एक ही बार आप स्टडी करना चाहते हैं, तो क्या करना पड़ेगा? लार्ज सैंपल लेना पड़ेगा। नहीं समझे? एक ही बार आपको अलाउ किया जाएगा अलकायदा के कैंप पे जाकर लोगों का इंटरव्यू लेने के लिए। 2000 लोग वहाँ पे हैं, बड़े प्रोफेशनली काम करते हैं वो लोग भी। आजकल तो मूवीज भी आती हैं, फ्रीलांसर एक सीरीज आई है, उसमें पूरा दिखाया गया है। तो आपका एक चांस है, आप प्रेस रिपोर्टर हैं, आप उनकी साइकोलॉजी के ऊपर एक स्टडी कैरी आउट करना चाहते हैं, बस एक ही चांस दिया गया, बाद में विजिट नहीं करेंगे, और विजिट किए तो वापस लौटने लायक नहीं रहेंगे। तो you would try to interview as maximum people as you can और लेस पीपल चिल्ड्रन मैक्सिमम। जब चाहे तब चले जाइए, एकदम मंदिर मस्जिद चर्च गुरुद्वारे की तरह कोई रोक टोक नहीं है। तो आप दो चार दो चार लोगों का इंटरव्यू लगभग डेली बेसिस पे लेते रहेंगे, और कुल आपने सोचा हम 200 लोगों का 2000 में इंटरव्यू लेंगे। तो अगर स्टडी रिपीटेड है, कंटिन्यूअस है, हर दिन कर सकते हैं ये काम, तो स्मॉल सैंपल सफिशिएंट है। बट अगर रिपीट नहीं करना तो आप एक ही बार में सबकी स्टडी कर लीजिए, लार्ज सैंपल चाहिए आपको। ओके, कॉपी फास्ट। जो चश्मा देखा है आपने? मैंने भी पहना हुआ है। जिन लोगों की एज लगभग इंडिया में 40 साल क्रॉस कर जाती है, उनकी दूर की नजर भी कमजोर हो जाती है। अब मान लीजिए किसी की दूर की नजर 1.25 है, किसी की 1.5 है, किसी का 0.75 है, तो pre prepared glasses are available in the market. आप आई साइट चेक करा लीजिए कि भाई हमारा 1.50 है, तो वो आपको बना हुआ चश्मा झटपट दे देगा, क्योंकि मेजोरिटी लोगों का ऐसा चलता है।
लॉजिक समझ में आ गया? तो चश्मा बनाने वाली कंपनी ने डेटा कलेक्ट किया और ये पाया कि 90 परसेंट इंडियंस जब 40 42 की एज क्रॉस करते हैं तो दूर की नज़र जब कमज़ोर होती है तो किसी का 0.75 किसी का 1.5 और किसी का 1.25 आईसाइट का इशू रहता है तो चश्मा पहले से मैन्युफैक्चर कर दो। बट कुछ पाँच परसेंट लोग ऐसे हैं, उनका 1.25 में थोड़ा सा वो सिलेंड्रिकल नंबर होता है। सर, ये क्या होता है? अब ये आप ऑप्टिशियन की दुकान में नौकरी कर लीजिए, दो दिन आपको पता लग जाएगा। मैं ज़्यादा ज्ञान इस पर आपको दे नहीं पाऊँगा क्योंकि मेरे को पता नहीं है। गॉट it clear तो मेरा जो नंबर है, बड़ा अजीब टाइप का नंबर है। इट इज़ 2.25 में 0.70 का सिलेंड्रिकल है। अब ये सिर्फ़ इंडिया में पाँच परसेंट लोगों के साथ है 95 के साथ नहीं है। तो क्या मेरे जैसे इंसान के चश्मे वाला नंबर मार्केट में प्री प्रिपेयर्ड अवेलेबल होगा? नहीं होगा, क्योंकि ये पक्का नहीं है। तो जनरली 16 से 18 साल के बच्चों का जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है, वो 80 परसेंट तो सेम रहता है। 20 परसेंट लोग थोड़े अलग टाइप के होते हैं। तो 80 परसेंट लोगों के लिए तो कपड़ा रेडीमेड मिल जाएगा, बट 20 परसेंट के लिए रेडीमेड नहीं मिलेगा। उन 20 परसेंट को टेलर से स्टिच करवाना पड़ेगा। नहीं समझ में आया? मान लीजिए दादी माँ ने बचपन में खूब आलू का पराठा देसी घी में खिलाया है तो लोग एकदम वो फाइटर बन गए। कौन सा फाइटर? सुमो रेसलर बन गए हैं। तो वो पता लगा कपड़ा खरीदने का है तो पापा की शर्ट का साइज़ उनकी शर्ट का साइज़ सेम है। समझ में आ गया? कुछ लोगों के कपड़े म्यूज़ियम में भी मिल जाते हैं। लॉजिक समझ में आ रहा है? तो ये जो कपड़ा बनाने वाली कंपनीज़ हैं, ये इंडिया में जब डेटा लेती हैं तो इंडियंस का लेंगी। अफ्रीका में जब डेटा लेंगी तो अफ्रीकन का लेंगी। तो 16 साल के लड़के की शर्ट जब ये अफ्रीका में बना के भेजेंगी तो हो सकता है उसका साइज़ कुछ और हो, बट इंडिया में 16 साल के लड़के की बॉडी स्ट्रक्चर थोड़ा सा स्लिम ट्रिम होता है। अंडरस्टैंडिंग और नॉट? वो नीग्रो होते हैं हिडम्बे टाइप के एकदम, उनसे पंगा मत लीजिएगा, पता लगा टाई की नॉट कितना उठा लें आपको ऐसे करके। अंडरस्टैंडिंग और नॉट? तो अब 16 साल का अफ्रीकन अगर शॉपिंग करने इंडिया आता है, क्या उसको कपड़े मिल पाएँगे अपने सो कॉल्ड एज के बच्चों के? नो, वो 25 साल वालों के कपड़े पहनेगा। और अगर हमारे यहाँ के 30 साल के लोग अफ्रीका चले जाएँ तो उनको 17 और 18 साल वाले बच्चों के कपड़े पहनने पड़ेंगे उनको। नहीं समझ में आया? समझ में आया कि नहीं आया? तो ये है बच्चों डेटा की इंपॉर्टेंस। तो अगर डेटा कलेक्ट ना हो तो मेरे को तो नहीं लगता दुनिया का कोई भी बिज़नेस चल पाए। तो वर्ल्ड वाइड लोगों ने देखा भाई जूम भी है, वेबएक्स भी है, और वो गूगल मीट भी है, और ढेर सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं कनेक्ट करने के। बट डेटा लोगों ने पढ़ा, सोचा, समझा, देखा, तो बेस्ट क्या काम करता है बच्चों? जूम से अच्छा कुछ भी नहीं है। सिक्योरिटी दो कौड़ी की है, दलिद्दर सिक्योरिटी एकदम, what it clear. But इससे सस्ता, इससे बढ़िया कनेक्टिविटी लो बैंडविड्थ पे किसी और की नहीं है। तो पूरी दुनिया में मोस्ट प्रेफर्ड क्या रहा? जूम। साढ़े तीन सौ से चार सौ परसेंट इनके शेयर प्राइसेस बढ़ गए बच्चों। जिन लोगों ने यूएस वगैरह में जूम के शेयर्स खरीदे, रातों रात लखपति हो गए। चाट वाला टिक्की बेचता है ना, अगर जो टिक्की या गोलगप्पे का पानी इंडिया में यूज़ होता है, इसको हम यूएस ले जाएँ, लोगों के मुँह में छाले निकल आएँगे बच्चों। अगर वो दो फुल्की खा लेंगे, मुँह से ड्रैगन की तरह आग फेंकने लगेंगे। But we Indians are used to that much of mirchi yes और नो तो अगर अमेरिका में आप जाके फुल्की खाएँगे, पानी पूरी खाएँगे, क्या आपको अच्छा लगेगा? नो no, क्योंकि वहाँ का डेटा है कि लोग मिर्च बहुत कम खाते हैं। और वो लोग अगर इंडिया में अपनी दुकान खोल लें तो क्या उनका डेटा यहाँ काम करेगा? मैकडोनल्ड का एग्ज़ाम्पल बताया था ना? आलू टिक्की बर्गर का भी इंट्रोड्यूस हुआ था। तो मैकडोनल्ड इंडिया में क्यों फ्लॉप हो गया? उन्होंने यूएस वाला डेटा इंडिया में यूज़ कर लिया कि लोग वहाँ पे टिक्की में जो पैटी पसंद करते हैं, वो किस चीज़ की पसंद करते हैं? पंपकिन, कद्दू जिसको बोलते हैं। पंपकिन कोड़े की सब्ज़ी बनती होगी ना आपके घर में तो वो पैटी उस चीज़ की होती है। Why it is good for health हमारे इंडियंस के लिए क्या हेल्थ गई तेल लेने? What is taste is best चाहे बर्गर खा खा के सांड की तरह बर्गर बन जाएँगे बट खाएँगे आलू का ही बर्गर। समझ में आया? चाहे घी से कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाए बट उनका बटर का कंजम्पशन कम नहीं होगा कभी। तो अमूल वाले इंडिया में जो बटर बेचेंगे, उसमें सॉल्ट बढ़ा के बेचेंगे। बट यूएस में जो बटर बेचते हैं, उसमें सॉल्ट कम होता है, क्योंकि वो लोग ज़्यादा सॉल्टी स्पाइसी खाना पसंद नहीं करते। समझ में आई बात? तो इंडिया का कोई रेस्टोरेंट अगर यूएस में जाके धंधा करता है तो वो मिर्च का यूज़ कम करेगा। और यूएस का कोई रेस्टोरेंट इंडिया में आके बिज़नेस करता है तो स्पाइसेस का यूज़ ज़्यादा करेगा। केएफसी का आपने चिकन खाया होगा शायद, या जो लोग नहीं खाते कोई बात नहीं, वो पनीर खाएँगे। तो जो चिली पनीर इंडिया में बनता है बच्चों, वो चिली पनीर अगर यूएस में लोग खा लें तो मुँह से ड्रैगन की तरह आग फेंकने लग जाएँगे। तो क्या इंडिया का डेटा वहाँ काम आएगा? नो। तो वहाँ की स्टडी अलग और हमारी स्टडी अलग। तो सर ये यहाँ पे लिखा है, नहीं ये लिखा नहीं, ये आप लिख सकते हैं। छठा पॉइंट, एरिया ऑफ़ स्टडी। तो एरिया ऑफ़ स्टडी जैसे इंडिया बड़ा डाइवर्सिफाइड देश है बच्चों, बड़ा डाइवर्सिफाइड। जम्मू में चाय, कश्मीर में चाय कोई दूसरी पी जाती है। जैसे जैसे आप नीचे आते हैं मिल्क का कॉम्पोजिशन बढ़ जाता है, और नीचे जाते हैं तो people are interested in drinking black tea. Black tea का मतलब क्या होता है सर? वो काला रंग, एशियन पेंट बोल देते हैं। नो, दूध का कंजम्पशन नेग्लिजिबल, सिर्फ़ चाय पत्ती ही पानी में घोल के। कुछ लोग लेमन टी भी पीते हैं। तो जहाँ पे पॉपुलेशन डाइवर्सिफाइड होगी वहाँ पे सैंपल बहुत बड़ा लेना पड़ेगा, और जहाँ पे पॉपुलेशन डाइवर्सिफाइड नहीं है वहाँ पे छोटे सैंपल से काम बन जाएगा। वही हेट्रोजेनिटी वाला पॉइंट काम आ रहा है एक तरह से। रिस्पोंडेंट्स नेचर, लोग अगर कोऑपरेटिव नहीं है बच्चों तो सैंपल साइज़ बढ़ाना पड़ेगा, लोग कोऑपरेटिव है तो सैंपल साइज़ छोटा भी काम कर जाएगा। अंडरस्टूड एवरीबॉडी? तो ये फैक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर क्वेश्चन बहुत बनते हैं बच्चों। तो कोई प्रॉब्लम किसी को चलन? अगली हेडिंग अपनी कॉपी में सब लोग लिख लेंगे। रिक्विजिट मतलब requirements of a good sample.
आप में से कितने बच्चे हैं जिन्होंने रियल जूस कभी अपने जीवन में पिया है? सबने पिया होगा ना? दो कौड़ी का जूस आता है। वो जूस नहीं होता बच्चों, पचहत्तर प्रतिशत तो चीनी होती है उसके अंदर। फ्रूट पल्प हार्डली दो से तीन परसेंट, पाँच भी नहीं होता। अब ये कंपनीज़ जब जूस बनाती हैं, फ्रूट पल्प की जब शॉपिंग करने जाती हैं, तो ये लोग क्या एक एक मैंगो, एक एक लेटस से मौसमी, ऑरेंज वगैरह देखते हैं ध्यान से? No, they use the technique of sampling. Got it clear? भाई सौ क्विंटल इनको मैंगो खरीदना है तो भाई दस किलो इन्होंने चेक कर लिया क्या क्वालिटी है, अकॉर्डिंगली मार्केट में बेच देते हैं। ओके, सो let's start. एक अच्छे सैंपल की क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं? रेडी एवरीबॉडी बच्चों? सबसे पहला रिप्रेजेंटेटिव ऑफ the whole होना चाहिए। सर मतलब आज मैंने फाइनेंशियल लिटरेसी के लेक्चर में लोगों को निफ्टी और सेंसेक्स का ज्ञान दिया था, ठीक है। निफ्टी में टॉप 50 कंपनीज होती हैं जिनके प्राइसेस का चेंज आपको बताया जाता है, और सेंसेक्स में टॉप 30। अब टॉप 50 कंपनीज जो होंगी वो लगभग 22 से 23 अलग अलग टाइप ऑफ बिजनेसेस होते हैं बच्चों। ऑटोमोबाइल बिजनेस, हॉस्पिटैलिटी, फार्मास्यूटिकल, समझ में आ गया, केमिकल, टेलीकॉम। अब इंडिया में अगर हम ऑटोमोबाइल की बात करें तो we have Mahindra, we have Tata, we have Maruti, we have Hyundai, n number of companies. पचास में हम हर कार कंपनी को तो ला नहीं सकते, because हमको एक कंपनी फार्मास्यूटिकल सेक्टर से चाहिए, एक सीमेंट वाली चाहिए, एक टेलीकॉम वाली चाहिए, एक ऑटोमोबाइल वाली चाहिए, एक हॉस्पिटैलिटी वाली चाहिए। तो बच्चों हम सारी कंपनीज को तो ला नहीं सकते, तो ऑटोमोबाइल की कोई एक ले लेंगे, फार्मास्यूटिकल की कोई एक ले लेंगे, टेलीकॉम की कोई एक ले लेंगे, उसके बाद लेटेस्ट से क्या कहते हैं ये केमिकल इंडस्ट्री कोई एक ले लेंगे। बट वो ऐसी होनी चाहिए जिसका वर्चस्व पूरे देश में हो। लाइक like, मारुति अगर सिर्फ और सिर्फ super luxury cars like Mercedes बेचे और टाटा ऐसी गाड़ियाँ बेचता है जो पूरे देश में लोग खरीदते हैं, तो आप लोगों को ऑटोमोबाइल सेक्टर की ग्रोथ या डाउनफॉल समझाने के लिए टाटा का एग्जाम्पल यूज करेंगे या मर्सिडीज का? टाटा का। एक स्कूल में पढ़ाई का लेवल क्या है, आप टॉपर बच्चे का रिजल्ट देखेंगे या मेजोरिटी बच्चों का रिजल्ट देखेंगे? मेजोरिटी, क्योंकि टीचर को काम उन्हीं के ऊपर करना है। टॉपर तो सिर्फ टाइम पास करने के लिए स्कूल आता है, वो तो ऑलरेडी पढ़ा लिखा है, वो तो 99 वाला पहले से ही था। तो teacher has to work on mediocres and below average students. Clear? तो इंडिया में लोग रईस हैं कि गरीब हैं, क्या आप उन लोगों का इंटरव्यू लेंगे जिनके पास आईफोन है?
नो भाई आईफोन वाला तो ऑब्वियसली बात है रईस होगा ही होगा, उसके पास तो पैसे ही हैं। सर मैक्सिमम लोग ईएमआई में खरीदे हुए हैं। तो ये तो गरीबी दिखाती है बेसिकली। तो आप उन कमोडिटीज को कंसिडर करेंगे डेटा कलेक्शन में जो एक एवरेज इंडियन यूज करता है। क्या एवरेज इंडियन आईफोन यूज करता है बच्चों? नो। क्या average Indian air service use करता है? नो। क्या एवरेज इंडियन एसी घर में रहता है? नो। तो आप ऐसे लोगों का इंटरव्यू लेंगे जो कूलर और फैन इस्तेमाल करते हैं। नहीं आस्था जी ऐसा नहीं है, एवरेज इंडियन एसी घर में नहीं रहता, एवरेज इंडियन कूलर भी अफोर्ड नहीं कर पाता, फैन शायद अफोर्ड कर ले। एक ऐसे पर्सन का, ऐसे ग्रुप ऑफ पीपल का, ऐसे कम्युनिटी का इंटरव्यू लेंगे जो normal day to day living में सो कॉल्ड जॉब कर रहा है। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? आपने सारे मल्टीनेशनल्स का इंटरव्यू ले लिया और आपने बताया India is a very growing country, US से ज्यादा मिलियनेयर्स हमारे यहाँ हैं नंबर में, किसमें? नंबर में। तो अगर किसी पर्टिकुलर क्लास में एक हजार बच्चे हैं बच्चों और इसमें दस फेल हो गए, किसी क्लास में सौ बच्चे हैं इसमें दस फेल हो गए, ए क्लास बी क्लास, किस क्लास का रिजल्ट अच्छा गया है? सर दोनों बराबर है सर, दोनों बराबर ही फेल हुए हैं। अरे नहीं भाई, यहाँ पे only one percent of the students have failed and here children ten percent. तो किसका रिजल्ट अच्छा है? क्लास ए का। तो आपने सो कॉल्ड काफी चीजों को दिमाग में रखना है वाइल सिलेक्टिंग द सैंपल। तो जब हमारा बच्चों ये निफ्टी और सेंसेक्स बनता है ना, तो यहाँ पे हम टॉप फिफ्टी कंपनीज को लेते हैं और ये ऐसी पचास कंपनीज होती हैं जो पूरे देश में बिजनेस करती हैं। ये ऐसे प्रोडक्ट्स बेचती हैं जिसको लगभग मेजोरिटी इंडियंस खरीदते हैं। ये ऐसा बिजनेस करती हैं जो कंज्यूमर प्रोडक्ट्स हैं। क्या आप इन पचास टॉप कंपनीज में ऐसी कंपनी को रखेंगे जो हवाई जहाज का टायर बनाती है? नो। उससे एक नॉर्मल इंडियन को कोई लेना देना नहीं है। आप मान लीजिए आपके घर में पार्टी है बच्चों, तो what will be the requisite of a good food menu? The food should be consumed by majority of guests और माइनॉरिटी ऑफ गेस्ट्स? समझना क्या? आपके घर में मान लीजिए बच्चों सत्यनारायण की कथा है, तो क्या आप पास्ता सर्व करने की सोचेंगे? सत्यनारायण की कथा में कौन पास्ता खाएगा, सूट ही नहीं करता है। बर्थडे पार्टी होगी तो क्या कचौड़ी और कोहड़े की सब्जी खिलाएँगे? भाई कोई सेंस नहीं बनता है। यस और नो? यस और नो? अब आपको कुछ ऑर्केस्ट्रा इंस्ट्रूमेंट्स लाने हैं। भाई सत्यनारायण की कथा है तो झाल मजीरा चलेगा, टन टन वो जो बजाया जा रहा है छन छना, क्या आप डीजे ले आएँगे सत्यनारायण कथा में? नो। बर्थडे पार्टी है तो क्या झाल मजीरा ले आएँगे? वहाँ पे डीजे लाएँगे। तो what is the requisite of a good menu by the caterer? तो अगर आप केटरर को बोले कि भाई हमारे ना सत्यनारायण की कथा है, पचास लोग का खाना बनना है, तो कोड़े की सब्जी, आलू की सब्जी, ये सब बोलेगा आपको बनाने को। हमारे बेटे का बर्थडे है तो बोलेगा चाइनीज रख लीजिए, थोड़ा सा बटर पनीर मसाला, ब्लैक दाल रख लीजिए, ऑल that. तो requisite of a good menu सबको समझ में आ गया। तो वैसे ही सैंपल ऐसा हो जो मेजोरिटी रिप्रेजेंट करे बच्चों या माइनॉरिटी रिप्रेजेंट करे।
माइनॉरिटी माइनॉरिटी रिप्रेजेंट करेगा, मेजॉरिटी रिप्रेजेंट करेगा। I am a teacher, I should teach in which language which is most comfortable to majority of students, और I start teaching in Afghani and Talibani language, जो मेजॉरिटी को सूट करे। मेरे ज्यादातर एग्जाम्पल्स जब हो बच्चों, रुपीस कंसर्न हो या डॉलर कंसर्न हो, सिंपल एज दैट। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? पक्का? चलिए, एडिक्वेसी, जब आप सैंपल कलेक्शन की बात कर रहे हैं, अभी ऊपर हमने पढ़ा था ना कि सैंपल इतना बड़ा तो हो कि आप रिसर्च कर पाए, एडिक्वेट होना चाहिए। अगर एकदम छोटा सा सैंपल आपने ले लिया तो रिसर्च नहीं हो पाएगी। मैं हूँ कैंटीन का ओनर और आप हैं मेरे सीनियर शेफ। हम अपने हॉस्टल में बच्चों को कैंटीन में बनाना शेक देना चाहते हैं डेली शाम को, ताकि थोड़ी सी एनर्जी बूस्ट हो जाए उनकी। बनाना और हनी के कॉम्बिनेशन से ऐसा हो जाता है, शाम को खाया करिए, बड़ा कारगर इफेक्ट है। तो अब मेरे को बनाना खरीदवाने हैं आपसे, तो मैं कहूँगा जाओ जरा सो कॉल्ड पप्पू माली से, उसके खेत से 10 किलो बनाना लेके चले आओ। तो जब आप बनाना चेक करेंगे, क्या आप बनाना स्मेल करके चेक कर लेंगे? आप कम से कम 2-4 केले खाइए, सड़े गले तो नहीं है, टेस्ट ठीक है कि नहीं। लेबोरेटरी में ले जाके उनका calorie content, protein content, carbohydrate, nutritional value देखिए क्या है उसके अंदर और क्या होना चाहिए, तब आप लीजिए। तो इसके लिए कम से कम आपको 5 बनाना चाहिए। बट आप अगर एक बनाना ले आएँगे तो क्या टेस्टिंग हो पाएगी बच्चों? नो। तो सैंपल इतना बड़ा होना चाहिए कि वो सारी कैरेक्टरिस्टिक्स कम से कम दिखा दे। Homogeneity, I have already told people what is this. Sample should be homogeneous children. अगर सैंपल बहुत अलग-अलग लेके आएँगे तो डेटा रिजल्ट्स भी आपके अलग-अलग आएँगे। Independence of selected sampling unit, ये क्या होता है? Various items of the population in the sample should be done independently of each other. मतलब सर नहीं समझ में आया हमको इसका। अरे बड़ा आसान है। Take an example, there are 200 people living in a colony, correct children? अब 200 में एक परिवार में 50 लोग अकेले रहते हैं और बाकी कितने बचे बच्चों? 150। एंड 150 में there are how many families? 10 families. और 50 लोगों में कितनी है बच्चों? एक फैमिली। और आपने सोचा कि 25 लोग का डेटा कलेक्ट करना है, दिमाग की बत्ती जलाइए मेंटोस खाए बगैर, क्या पूरे 25 इस परिवार के ले लें? नो, आप इसमें से 5 ले लीजिए और बाकी 20 इसमें से ले लीजिए, तब इंडिपेंडेंसी नजर आएगी। अगर आपने पूरे 25 लोग यहीं से उठा लिए, स्कूल में आईक्यू टेस्ट होना है, क्या सिर्फ साइंस वालों को पकड़ ले जाए?
क्या सिर्फ़ मैथ्स वालों को पकड़ ले जाए? हर तरह के स्टूडेंट को पकड़िए because हर तरह का आईक्यू लेवल चाहिए। किसका सोशल क्वेश्चन बहुत अच्छा है, किसका मैथमेटिकल स्किल बहुत अच्छा है तो मैथ्स वाले बच्चे भी चाहिए और नॉन मैथ्स वाले भी चाहिए। तो independence of selected sampling unit का मतलब यही हुआ कि जब आपको सैंपल कलेक्ट करना है तो एक तरह का मत कलेक्ट करिए it should have variety basically ताकि आपको अलग अलग तरीके के लोग जब मिलेंगे तो डेटा उससे जो आप कलेक्ट करेंगे वो भी अलग अलग होगा। Got the example understood update कर लीजिए कॉपी में फर्स्ट चलिए। तो is this much understood well this much understood well तो जैसे मान लीजिए भाई आजकल छोटे बच्चों की आईसाइट का भी प्रॉब्लम चल रहा है। छोटे बच्चे चार पाँच साल के होते हैं, उनकी भी आईसाइट कमज़ोर होती है। बट क्या उसका लॉजिक टीवी देखना होता है? नो no. कहते हैं ना, ज़्यादा मोबाइल देखोगे आँख खराब हो जाएगी। सच्चाई बताऊँ बच्चों, ऐसा कुछ नहीं होता। ऐसा कुछ नहीं होता। ज़्यादा मोबाइल देखने से अगर आँख में इरिटेशन हो रही है तो आँख खराब होगी। समझ में आ गया? बट अगर आप मोबाइल देख रहे हो और आईज में कोई इरिटेशन नहीं हो रहा और तब भी आपकी आईसाइट वीक है it is a genetic defect it's a genetic defect medical history पढ़ लीजिए। किसी के पढ़ दादा अगर हार्ट अटैक से मरे, दादाजी हार्ट अटैक से मरे, पिताजी भी हार्ट अटैक से जाएँगे, उनका बच्चा भी हार्ट अटैक से आएगा। चैलेंज करता हूँ मैं आपको चैलेंज करता हूँ। प्रोबेबिलिटी 90 परसेंट से ज़्यादा होती है 90 परसेंट ज़्यादा। बट अगर दादाजी को हार्ट अटैक नहीं था, पिताजी को हार्ट अटैक नहीं था, लड़का क्यों मर गया हार्ट अटैक से? सुबह शाम सोया चाप खा रहा है, चिली पनीर खा रहा है, कोलेस्ट्रॉल बढ़े जा रहा है। उसकी अगली जनरेशन जो होगी, उसमें heart attack by so called वो जीन ट्रांसफ़र आ जाएगा। बट उसके अंदर बाय जीन ट्रांसफ़र नहीं आया था। तो अगर किसी सत्रह अठारह साल के इंसान की आईसाइट वीक हो, एज का प्रॉब्लम, खाने पीने का प्रॉब्लम, जेनेटिक नहीं है। बचपन में मम्मी ने हरी सब्ज़ियाँ नहीं खिलाई, बट अगर चार साल और पाँच साल के बच्चे का आईसाइट का प्रॉब्लम है चिल्ड्रन, ये जेनेटिक है। This is genetic. खोपड़े में बात गई। चलिए सर, मोहल्ले के छोटे बच्चों को आज बता देंगे, तुम्हारे लिए हैप्पी न्यूज़ है। जो तुम्हारी मम्मी कहती है दिन भर मोबाइल देखते हो आँख खराब होती है, ऐसा नहीं है। तो मेरी सिस्टर को क्लास सिक्स में चश्मा लगा था, मेरे को ग्रेजुएशन में लगा था। Her was genetic, adapted from my father, समझ में आ गया? But mine was not genetic, that was due to age effect, due to age effect. दांत टूटते हैं ना बचपन में, किसी के मुक्का मारने से टूट गए, किसी के अपने आप टूट गए। तो अपने आप टूटे तो वो जेनेटिक है, बट मुक्का मारने से टूटे तो जेनेटिक नहीं है। समझ में आया? दांत टूटा अपने आप तो फिर से उगाएगा, बट मुक्का मारने से टूटा तो अब फिर से नहीं उगेगा। और एक ही बात दांत फिर से उगता है बच्चों, बार बार बचपन में होते हैं बोलते हैं दूध के दांत हैं बाय बर्थ वाले। लॉजिक समझ में आ रहा है? तो समझ में आ गया। तो अब अगर हर 10-11 साल के बच्चे के दांत टूट रहे हैं तो डॉक्टर्स इसके ऊपर रिसर्च कर रहे हैं, डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है? तो पता लगा ये जेनेटिक इफ़ेक्ट है, ऐसा वंस इन अ लाइफ हमेशा होगा। बट जिस देश में हाथापाई लड़ाई झगड़ा बहुत ज़्यादा हो रहा है, वहाँ पे डेंटिस्ट की दुकान बहुत चलेगी। तो वहाँ पे आप एमबीबीएस ना करें, आप डेंटिस्ट का कोर्स करें।
And the last one children matches with the objective of the investigation. आपको लोगों की हाइट और वेट का डेटा इकट्ठा करना है और आप उनसे क्या पूछते जा रहे हैं? नेम एंड एज। क्या आपको ऑब्जेक्टिव मैच होगा आपके डेटा कलेक्शन से? एब्सोल्युटली not. क्यों सर हाइट और वेट इकट्ठी कर रहे हैं? क्योंकि आप गर्ल्स और बॉयज के क्लोथिंग बिजनेस में डील करते हैं, ड्रेसेस बनाते हैं। तो आपको पता लगा भाई 12 साल के मैक्सिमम बच्चों की हाइट साढ़े चार फीट से पाँच फीट के आसपास होती है। समझ में आ गया? उनका waist size is around 22 to 28 inches. तो आप जो ट्राउजर्स बनाएँगे वो लगभग 24 से 26 इंच के आसपास का बनाएँगे कि भाई 22 वाला भी पहन ले और 28 वाला भी पहन ले। आजकल आपने देखा होगा ट्राउजर्स हल्के से एक्सपैंड होते हैं चिल्ड्रन, तो वो डेनिम जो होता है जीन्स, उसमें स्पैंडेक्स एक मटेरियल होता है इलास्टिक बेसिकली, उसको मिला देते हैं कि जिसका 30 वेस्ट साइज है तो वो 32 तक फिट हो जाएगा, जिसका 34 है वो फिर 32 वाला खरीद ले, तो 32 वाले को भी 32 आ जाएगा, बेल्ट लगा के पहन लेगा, और 34 वाले को भी आ जाएगा because वो एक्सपैंड कर रहा है। तो ये कपड़े वाली कंपनी के लिए भी डेटा कलेक्शन बहुत जरूरी है। लॉजिक अंडरस्टूड? चेरापूंजी में आपको फैक्ट्री लगानी है, छाता बनाए कि शूज बनाए? छाता ज्यादा बिकेगा, तो वहाँ पे डेटा कलेक्ट होगा छाते के यूसेज का। समझे कि नहीं समझे? पक्का कंफर्म? सो पीपल अंडरस्टूड चिल्ड्रन? मजेदार चीज आने वाली है जिसके साथ आज का लेक्चर हमारा समाप्त होने वाला है। एग्जिट पोल, ये क्या होता है? इलेक्शन का रिजल्ट आने से पहले अलग-अलग न्यूज चैनल्स बताते हैं ना कि किसकी सरकार बनेगी, तो that is called as what children? Exit poll. तो एग्जिट पोल में क्या करते हैं, वो इंटरव्यू लेते हैं लोगों का, ज्यादातर लोग किस पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं। अगर 90% लोग बोले कि हम सौरभ मोर्चा पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं तो सरकार इन्हीं की बनेगी। जग्गी दल को हम प्रमोट कर रहे हैं तो सरकार इनकी बनेगी। समझ में आ गया? रस्तोगी यूथ दल को हम प्रमोट कर रहे हैं तो सरकार इनकी बनेगी। तो जो लोग ज्यादा इंटरव्यू में पटर पटर कर रहे हैं, मतलब वोट जिन्होंने दे दिया है वो उन्हीं को दे के आए होंगे, या जो देने वाले हैं वो भी उन्हीं को देंगे। What it clear? तो इंटरव्यू लिया जाता है, but many a time children exit poll सही रिजल्ट नहीं दिखाता। वो तो बोल रहे थे कांग्रेस की पार्टी की सरकार आएगी, सरकार किसी और की आ गई। तो एग्जिट पोल में क्या एक एक आदमी का इंटरव्यू लेते हैं? No, they do sampling, they do sampling. समझ में आ गया? अब आपने एक बात गौर की होगी, इलेक्शन चार फेजेस में हो रहा है चिल्ड्रन। पहला फेज मान लीजिए फिफ्टींथ मई को हुआ, फिर ट्वेंटी फोर्थ मई को हुआ, फिर सिक्स्थ जून को हुआ और फिर ट्वेल्थ जून को। जब तक सारी जगह इलेक्शन हो नहीं जाता, क्या कहीं की भी काउंटिंग स्टार्ट होती है? क्यों नहीं होता ऐसा पता है?
मान लीजिए फ़र्स्ट फ़ेज़ की काउंटिंग स्टार्ट करके रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया कि ये पार्टी के लोग जीत गए तो दूसरे फ़ेज़ में लोग सोचेंगे चलो वोट इन्हीं को दें। वोट्स का डोमिनेशन हो जाता है। पहले तीन फेजेस में पता लग गया एक्स पार्टी जीत रही है तो लोग मन बना लेंगे कि चलो भैया एक्स पार्टी को वोट दे दो, नहीं तो वोट हमारा बेकार चला जाएगा। इसलिए जब तक पूरी वोटिंग हो नहीं जाती, तब तक रिज़ल्ट का डिक्लेरेशन नहीं होता। कभी बात आई होगी दिमाग में कि जहाँ का इलेक्शन हो गया, वहाँ का डिक्लेयर करते रिज़ल्ट, इसलिए नहीं करते कि वो दूसरी जगह के इलेक्शन को डोमिनेट ना करते। तो बच्चों समझ में आ गया what is exit poll? कभी आपने भी सड़क पे निकलते हुए देखा होगा, कोई न्यूज़ रिपोर्टर आपसे कुछ पूछ पाछ लेते हैं what they are doing are they asking everybody the same question no some people they choose upon and they ask them only. So they are doing what? Sampling or census? Sampling. समझ में आ गया? छोटा बच्चा होता है घर में, दादाजी के साथ भी थोड़ा सा खाना खाएगा, थोड़ा दादी माँ के साथ खा लेगा, दो थोड़ा सा खाना अपने पापा अपनी मम्मी के साथ खाएगा और फिर खुद भुक्कड़ प्लेट लेके बैठ जाएगा। पहले क्या कर रहा था? सैम्पलिंग, और अपनी प्लेट में खाने लग गया तो सेंसेस। स्कूल में भी होता होगा, अपना टिफ़िन लेके नहीं गए, सबके टिफ़िन से तो दो दो मुँह मारे पड़े हैं। What is that? Sampling. या कोई बच्चा क्लास के बाहर गया वॉशरूम, उसका टिफ़िन ही पूरा खींच गए, खा गए पूरा, क्या किया? हम तुम्हारे टिफ़िन का सेंसस कर चुके हैं। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? फिर वो चेक करेगा किसने किसने खाया होगा, वो सैम्पलिंग कर रहा है। तो समझ में आ गया बच्चों? तो एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे गए चालीस, बच्चा कह रहा है मैं तो पूरे चालीस करूँगा। व्हाट? कुछ कह रहा है बीस भी कर ले तो बहुत बड़ी बात है। तो टीचर तो उम्मीद करता है कि बच्चे सेंसस की तरह क्वेश्चन पेपर करेंगे, बट जो नहीं पढ़ते वो क्या करते हैं? अच्छा इसको कर लें, इसको कर लें, इसको छोड़ दे, वो सैम्पलिंग की तरह अटेम्प्ट करते हैं। समझ गए बच्चों बातों को? पक्का कंफर्म? चलिए, तो अगले लेक्चर में मैं आपको मेरिट्स पढ़ाऊँगा और डीमेरिट्स ऑफ़ सैम्पलिंग। फिर बच्चों इसके बाद सैम्पलिंग के अलग अलग मेथड्स आप पढ़ेंगे, गॉट it? और वो मेथड्स कहाँ कहाँ यूज़ होते हैं, that is the most important thing. हर जगह हर मेथड नहीं यूज़ होता, अलग अलग जगहों पे अलग अलग मेथड्स यूज़ होते हैं। तो अगर स्विट्जरलैंड से सेब आ रहा है जो इंडिया में दो हज़ार रुपए किलो बिकेगा, वहाँ सैम्पलिंग का मेथड अलग होगा। अगर हिमाचल से सेब आ रहा है जो दो सौ रुपए किलो बिकना है, वहाँ सैम्पलिंग का मेथड अलग होगा। Any queries please ask children.